नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agri Akash पे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में आपको ऐसी पांच सब्जियां बताने वाला हूं। अगर ये पांच सब्जियां आप इकतीस मई के पहले पहले अगर अपने खेत में लगा देते हैं तो कम समय में कम लागत में आपको ज़्यादा मुनाफा दे सकती हैं। और जो हमारी पांचों सब्जियां हैं मात्र तीस दिन में उत्पादन देना शुरू कर देती हैं। तो इन सब्जियों को कैसे लगाएँ, किस विधि से लगाएँ, क्या सावधानी रखें, पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहां पर मैं आपके लिए खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो बनाता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, जो हमारी सबसे पहली फसल है वो है मूली की खेती। जी हाँ, अगर आप मई के महीने मूली की फसल अपने खेत में लगा देते हैं तो बुआई के चालीस से पैंतालीस दिन के अंदर जो आपकी मूली की फसल है वो मार्केट में चली जाएगी। और मूली की खेती किस विधि से करें, क्या समस्याएँ आती हैं, चलिए उस पर भी बात कर लेते हैं। देखिए, अगर आप गर्मी के समय मूली की खेती करते हैं तो आपने कई बार देखा होगा जो पत्ता होता है उस पर जो है पहले धब्बे बनते हैं, फिर उसमें होल हो जाता है और बाद में जो पत्तियाँ हैं वो ख़राब हो जाती हैं। तो उसका सोल्यूशन क्या है? देखिए, उसका सोल्यूशन जो है किसान भाइयों कि समय समय पे फफूंदनाशक और कीटनाशक का जो स्प्रे है वो करते रहना चाहिए। अब कितने दिन पे करें उसके बारे में भी बात कर ही लेते हैं। देखिए, फफूंदनाशक का जो स्प्रे है उसको आपको सात से आठ दिन के अंतराल पे करना है और पाँच से छः दिन के अंतराल पे जो है आपको कीटनाशक का स्प्रे करना है। अगर कीट और फफूंद आपकी पत्ती पे नहीं बैठ पाएंगे, जो आपकी पत्ती है वो स्वस्थ होगी। ये तो बात हो गई पत्ती की। और अब बात करते हैं कंद विकास की, क्योंकि गर्मी के समय में जो है मौसम अनुकूल नहीं होता तो कंद का विकास कैसे करें। कंद का विकास करने के लिए जो मूली की खेती है उसको आपको बेड विधि से करनी चाहिए। बेड विधि से मूली की जो खेती है उसको करने के दो से तीन फायदे होते हैं। पहला, जो सबसे पहला फायदा है कि जो कंद है वो समय से परिपक्व हो जाता है और किसान भाई जो उसमें रेशे आते हैं, जिसको कि अवधी भाषा में सुतरा बोलते हैं, रेशे वो भी उसमें नहीं आते और कंद का सही से विकास हो जाता है। तो अगर आप गर्मी के समय मूली की खेती कर रहे हैं, इकतीस मई के पहले पहले आप सब्जी अपने खेत में लगाने का प्लान कर रहे हैं, तो आपको जो मूली की खेती है उसको बेड विधि से करना है और समय समय पर जो है स्प्रे करते रहना है। और अब बात आती है कि दूसरी फसल कौन सी लगाएं जिससे कि आपको ज़्यादा अच्छा मुनाफा देखने को मिले। जो हमारी दूसरी फसल है वो है पालक की खेती। जी हाँ, गर्मी में जो है हरी सब्जियों की डिमांड बढ़ जाती है और पालक एक ऐसी फसल है जो कि आपको कम लागत में कम समय में अच्छा मुनाफा दे सकती है। अब इसमें किस बात का ख्याल रखें, देखिए ऐसे किस्म आप लेकर के आए किसान भाइयों जिसमें कि जो फूल हैं वो देरी से आते हों और बुआई के अट्ठाईस से तीस दिन में कटाई आपकी शुरू हो जाएगी। तो एक बार बुआई करके आप यहाँ से तीन से चार कटाई जो है वो काफ़ी आसानी से ले सकते हैं। अब बात आती है किस विधि से बुआई करें, बुआई के समय कौन सी खाद डालें। देखिए, एक एकड़ में चालीस किलो डीएपी लेना है, पच्चीस से तीस किलो आपको यूरिया लेना है, साथ में दस से पंद्रह किलो पोटाश ले सकते हैं। पोटाश जो लेंगे ये एमओपी पोटाश होगा। इसको मिक्स करके डाल दीजिए और जैसे ही आपकी जो फसल है पंद्रह से अठारह दिन की हो, इतनी बड़ी हो ना, तो उसमें दस से पंद्रह किलो यूरिया के साथ में दो सौ से ढाई सौ ग्राम सूक्ष्म पोषक तत्व लेकर के डाल देना है आपको और आठ से दस दिन के अंतराल में फफूंदनाशक का स्प्रे करते रहना है। ये बहुत ही कम खर्चे में तैयार हो जाएगी। अगर मैं बात करूँ मार्केट में रेट क्या मिलेगा, पंद्रह से बीस रुपए किलो का आपको आराम से मार्केट में रेट देखने को मिल जाएगा। और जो मैं बात कर रहा हूँ ये मंडी की बात कर रहा हूँ, जो फुटकर विक्रेता होते हैं उनके पास पाँच से छः रुपये जो है वो महंगी ही होती है। तो पालक की जो खेती है आपको दस से पंद्रह हज़ार रुपये में एक लाख रुपए आप एक एकड़ में बहुत आसानी से कमा सकते हैं, वो भी बहुत ही कम समय। हमारी तीसरी फसल है वो है धनिया की खेती। जी हाँ, अब धनिया का नाम सुनते ही कई किसान भाइयों ने ये सोचा होगा ये तो बहुत मुश्किल है। जी हाँ, धनिया की खेती करना इसमें मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन बिल्कुल भी नहीं है। अब धनिया की खेती किस विधि से करें कि जमाव भी अच्छा हो, उत्पादन भी अच्छा मिले, उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहला बीज को उपचारित करके बोना है। फंगीसाइड से बीज को उपचारित नहीं करेंगे तो बुआई के बाद समस्याएं आ सकती हैं। दूसरा, किस विधि से बुआई करेंगे जमाव अच्छा हो। देखिए, मान लीजिए मेरे हाथ में धनिया का बीज है, मैंने धनिया के बीज अपने हाथ में रखा और हल्के हाथों से मैंने उसको रगड़ दिया। उससे क्या होगा कि जो धनिया के जो है दो भाग हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा चार नहीं होने चाहिए, अगर चार हो जाएंगे ना तो जमाव नहीं होगा, दो होंगे तो जमाव अच्छा होगा। पहले हाथ से रगड़ना है, बीज को जो है दो भाग में कर लेना है, फिर उसको 24 घंटे के लिए पानी में भिगो देना है। उसके बाद उसको जो है फंगीसाइड से उपचारित करना है, फिर हल्का सा छाया में सुखाना है और उसके बाद जो है हमें उसकी बुआई कर देनी है। और हमें एक चीज़ ये भी ध्यान देना, जिस खेत में हम बुआई करने जा रहे हैं वहाँ पे प्रॉपर नमी होनी चाहिए। और बुआई के एक से दो दिन बाद आप सिंचाई भी कर दीजिए। कुछ किसान भाई एक तकनीक और भी यूज करते हैं, जैसे मान लीजिए धनिया की बुआई की, उसके ऊपर पुआल रख दिया, तो आप ये भी कर सकते हैं। और अगर अच्छी नमी है तो आप ये ना करेंगे फिर भी कोई समस्या नहीं आने वाली। अब बात आती है खाद और स्प्रे की। बुआई के समय किसान भाइयों आप एक एकड़ में पच्चीस पच्चीस किलो डीएपी, दस किलो पोटास और पाँच से छः किलो यूरिया डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको डाल करके आप बुआई कर देंगे। यूरिया आप दस से पंद्रह किलो भी ले सकते हैं, इसको डाल करके बुआई कर दीजिए। यूरिया, डीएपी और पोटास को डालने से फ़ायदा ये होगा कि जो पौधा है वो तेज़ी से ग्रोथ करेगा और काफ़ी जल्दी जो है वो अच्छे तरीके से परिपक्व हो जाएगा। अगर मैं बात करूँ धनिया की, बुआई के पैंतीस से चालीस दिन में कटाई शुरू हो जाती है। और अगर आपकी अच्छी क्वालिटी की धनिया, हाइब्रिड बीज है, फूल देरी से आते हैं, तब आप एक बार बुआई करके आप तीन से चार कटाई काफ़ी आसानी से ले सकते हैं। और यहाँ पर अगर मार्केट में आपको अच्छा रेट मिल गया ना तो एक एकड़ में किसान भाइयों आप तीन से साढ़े तीन लाख रुपए तक कमा सकते हैं। लेकिन वो तब कमा पाएंगे जब उत्पादन भी काफ़ी अच्छा और मार्केट में काफ़ी ज़्यादा रेट भी हो। मैं कहता हूँ तीन साढ़े तीन लाख ना भी कमा पाएंगे, एक से डेढ़ लाख कमा पाएंगे एक एकड़ में दस से पंद्रह हज़ार लगा करके, वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है। जो हमारी अगली फसल है वो है चौलाई की खेती। जी हाँ, चौलाई जो है मेरी फेवरेट फसल है क्योंकि इसमें लागत बहुत ही कम आती है। जो चौलाई फसल है, एक बार आपने बुआई कर दी, उसके बुआई के समय आप डीएपी यूरिया पोटाश डाल दीजिए और जैसे ही 10 से 15 दिन की हो हल्की सी यूरिया डाल दीजिए। और एक बार बुआई करके अगर फूल देरी से आते हैं चार से पाँच कटाई ले सकते हैं और मार्केट में आपको 10 से 12 रुपये किलो का रेट देखने को मिलेगा क्योंकि लागत भी कम है और तीन से चार कटाई से ज़्यादा भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ से भी लगभग एक एकड़ में दस हज़ार रुपये लगा करके एक लाख रुपए तक आप कमा सकते हैं। अब बात आती है कि कौन सी चौलाई लगाएं। देखिए, चौलाई एक होती है हरी, एक होती है लाल। तो आपके एरिया में जिस चौलाई की डिमांड काफ़ी अच्छी हो आपको उस चौलाई की खेती करनी चाहिए। अगर आपने चौलाई की खेती नहीं अभी तक की हुई है तो मैं आपको कहूँगा कि सत्तर परसेंट खेत में जो सत्तर परसेंट है आपका खेत, उसमें हरी चौलाई की बुआई कीजिए और जो तीस परसेंट खेत है वहाँ पर लाल चौलाई की बुआई कीजिए। क्योंकि हमने देखा है कि यूपी में, एमपी में, बिहार में लाल चौलाई कम ही बिकती है तो हरी लोग ज़्यादा बोते हैं। लेकिन कुछ किसान भाई हैं जो इसकी खेती करते हैं तो सत्तर प्रतिशत आप हरी चौलाई की खेती कीजिए, तीस परसेंट जो है वो आप लाल चौलाई की खेती कर सकते हैं।
जो हमारी आखिरी फसल है किसान भाइयों, वो है मेथी साग की खेती। जी हाँ, अगर आप इस समय गर्मी के मौसम में मेथी साग की खेती कर देते हो तो यहाँ से भी आप काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। बहुत सारे किसान भाई इस समय जो है मेथी की खेती करते हैं दाने के लिए यानी मसाले के लिए, आप वो भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कम समय में अच्छा प्रॉफिट चाहिए तो आप जो है मेथी साग की खेती कर सकते हैं। बेड विधि से अगर बुआई करेंगे तो खरपतवार नियंत्रण में सिंचाई में आसानी होगी। समय समय फफूंदनाशक कीटनाशक का स्प्रे करते रहेंगे तो बुआई के अट्ठाईस से तीस दिन में पहली कटाई शुरू हो जाएगी। अगर आपकी किस्म में दूरी देरी से जो है फूल आते हैं, अगर आपकी किस्म में देरी से फूल आते हैं तो आप एक बार बुआई करके तीन से चार कटाई ले सकते हैं और यहाँ से भी जो है काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो किसान भाई, ये थी हमारी पांच सब्जियाँ। अगर इनको आप इकतीस मई के पहले पहले अपने खेत में लगा देते हैं तो कम लागत में कम समय में आप काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा पाएंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। चैनल में पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं वो भी लिखिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।